इस्राइल हमास चुद्ध की वज़े से हिजबुल्ला और इस्राइल जंग की मुहाने पर खड़ें दोनों के वीश लगातार भीशण हमले हो रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि इस्राइल कभी भी हिजबुल्ला के उपर आक्रमण कर सकता है लेकिन इस सब के बीच हिजबुल्ला भी लगातार उत्री इस्राइल को हमलों से दहलाने में लगा हुआ है इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने आईडियेफ की जारित मिलिटरी बेस पर दरजनों रॉकेट दा गे हैं इसके साथ ही हिजबुल्ला ने नकौरा नौसैनिक अड़े पर भी गोला वारूत की जड़ी लगा दी है हिजबुल्ला का कहना है कि उसने इस हमले में इसराइली सैनिकों के जमावडे पर हमला किया है साथ ही कबजे वाले कफार चौबा हिल्स पर समाकवा साइट पर भी हिजबुल्ला ने आईडियफ पर सीधा हमला किया हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने आईडियफ के रुएसित अल आलम मिलिटरी साइट पर हैवी मशीन गन से हमला किया वहीं कबजे वाले शीबा फार्म्स में भी कुछ ऐसा ही नजारा था। यहां पर हिजबुल्ला ने जिबडाइन सेन इचोकी पर तावड तोड गोला बारूद और रॉकेट बरसाएं हैं। इसको लेकर लेबनान के मीडिया हाउस अल मयादीन ने भी अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि दक्षडी लेबनान से इस्राइल के पश्चिम अल जलील पर रॉकेट का पूरा पूरा जथा दागा गया है। इन हमलों को लेकर खुद इस्राइली मीडिया का कहना है कि गौर्नौट, हागलिल और गौरेन में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे थे। मीडिया रिपोर्ट के मताबिक आईडियाफ ने खुद 25 हवाई औबजेक्ट्स को पश्चिमी अल जलील की तरफ इंस्पेक्ट किया। टाइम्स ओफ इसराइल ने अपने एक रिपोर्ट में कहा है कि हिजबुला ने उत्री इसराइल पर करीब 45 रॉकेट फायर किये। और इसके बाद ही तम तमाए हिजबुला ने इसराइल के गैलीली पर दोपहर दो बच कर 30 मिनट पर करीब 25 रॉकेट फायर कर दिये। इसके बाद इसी इलाके में करीब 20 रॉकेट और फायर किये गए जिसकी वज़े से आसपास कि कई इलाकों में हवाई हमले के सायरन बज को मार कर आईडियफ को बड़ी कामयाबी मिली है। आईडियफ का कहना है कि हमादा हिजबुला की एक रिजनल यूनिट में ऑपरेशन का अधिकारी था जो की जोईया इलाके में सक्रिय था। यह इलाका दक्षणी लेबनान के डेर किफा इलाके से काफी नजदीक है और य क्षणी लेबना दक्षणी लेबना है।